बहराई जिले के महसी शेत्र के तीन दर्जन गाउं में पिछले दो महिनों से आतंका प्राय बना आधमकोर भेडिये के धैशत का अंत हो गया है। जुंड का सरदार एलफा भेडिया गाउं वालों के हातों से मारा जा चुका है। बहराई जिले के महसी शेत्र में तमाजपुर गाउं में लंगडा भेडिया शनिवार की राद ग्रामिणों के हातों मारा गया। जानकारी के अनुसार भेडिया एक मासूम बच्चे को शिकार बनाने की फिराक में था लेकिन वहां मोजूद गामिणों ने उसे देखते ही हमला कर उसे मार दिया। भेडिया उस समय बकरी के बच्चे पर भी हमला कर चुका था। पिछले 24 दिनों से वन विभाग की टीम इस करीब आठ पजी सूच न मिली कि एक जानवर बकरी के बच्चे को ले जा रहा था। जब वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची तो वहां बकरी और भेडिया दोनों उम्रत पड़े थी। वन विभाग इस भेडिय को एक बड़े समहूं का है सामान कर चल रहा है जिसमें पांच भेडियों को पहले ही पकड़ा जा चुका है डिएफव अजीत सिंग ने कहा कि इस भेडिय को आदम कोर नहीं का जा सकता क्योंकि पांच वेडिय के पकड़े जाने के बार कोई घटना नहीं गटी थी। फिल्हाल वन विभाग इस पूरे मामले की जाच कर रहा है औ पर डिएफव समेत आला अधिकारी गाउं पहुँचे और शव को कबजे में लिया डिएफव अजीत प्रताप सिंग ने बताया कि गाउं का नेरेक्शन किया गया है भेडिये के शरीर पर चोटके निशान है और मुह से खून निकल रहा है शव को कबजे में लेकर पोस्मा के खात और पचास से अधिक लोगों को खायल किया था वहीं वन विभाग ने पांच भेडियों को सैसई या चूडा मड़ी गाउं से पकड़ा है जिसमें एक की मौत रेस्क्यू के दौरान ही हो गई थी वहीं विभाग छटे भेडिये की तलाश कर रहा था इस दौरान ग् खेडिये को मार जाने के बाद क्रामिन राहत की सास ले रहे हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला डॉट कॉम देख रही हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और फेस्बुक पर देख रही हैं तो हमारे पीज को लाइक करें आठ मिलियन प्लस सब्सक्राइबर आपके इस भरूसे के लिए बहुत धनिवाद